Rakesh Tikait एक ऐसा नाम है जिसका काम है देश के किसानों को भ्रम में डालना। Rakesh Tikait अपने आप को किसान नेता कहते हैं, लेकिन काम करते हैं बस एजेंडा वाला कि किसी भी तरह से विपक्ष को मजबूत और BJP सरकार को कमजोर करना चाहिए। Rakesh Tikait कहते हैं कि BJP किसान विरोधी है, लेकिन BJP ने जो किसानों को लाभ पहुंचाने वाली योजना शुरू की उसकी चर्चा कभी Tikait नहीं करते हैं। Rakesh Tikait के सभी कदम कहीं न कहीं किसानों को नुकसान पहुंचाने वाले हैं। Rakesh Tikait को हमेशा Modi सरकार में कमियां ही दिखती है। Tikait हमेशा विपक्ष के लिए बैटिंग करते हैं और केंद्र में विपक्ष की सरकार देखना चाहते हैं। विपक्ष को कमजोर देख Tikait को तकलीफ होती है। Tikait को चिंता सता रही है कि विपक्ष PM Modi को टक्कर क्यों नहीं दे पा रहा है। लेकिन इस बार Rakesh Tikait BJP के एक नेता की वजह से भड़क गए हैं। क्या है खबर बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल गाजियाबाद के लोनी से BJP विधायक Nand Kishor Gurjar का एक ऐसा बयान सामने आया है जिससे बवाल हो गया है और Rakesh Tikait झल्ला गए हैं। BJP विधायक Nand Kishor Gurjar ने कहा है कि जिन लोगों ने किसानों के साथ धोखा किया है उन लोगों को इतिहास के पन्नों में काले अध्याय के रूप में याद किया जाएगा। किसान बिल आने से किसानों की जिंदगी बदल जाती। विधायक Nand Kishor Gurjar ये बात बागपत के डगरपुर गांव में आयोजित दंगल में कही। BJP विधायक ने कहा कि प्रधानमंत्री Modi ने किसानों के लिए जो बिल लाए थे उससे देश का किसान आढ़तियों से मुक्त हो जाता, लेकिन खालिस्तानियों और आढ़तियों से मिलकर Rakesh Tikait ने जो धोखा किया है उनके इस कुकृत से दो साल बाद देश का किसान उन्हें कहीं घुसने नहीं देगा। विधायक Nand Kishor Gurjar ने कहा कि Rakesh Tikait के कारण देश तीसरी बार गुलाम हो गया था। पहली बार मुगलों ने देश को गुलाम बनाया, दूसरी बार अंग्रेजों ने गुलाम बनाया था, जबकि तीसरी बार Rakesh Tikait ने तिरंगा झंडा उतारकर खालिस्तान का झंडा फहराया तो तब गुलाम हो गया था। वहीं BJP विधायक ने यह भी कहा कि Kisan Andolan के दौरान जिस तरह से बहन बेटियों को उठाकर फेंका गया था, इतना घृणित कार्य इतिहास में कभी नहीं किया गया। BJP विधायक ने कहा कि अगर Rakesh Tikait किसानों के वेश में नहीं होते और किसान के बीच नहीं होते तो निश्चित रूप से उनका इनकाउंटर हो जाता। वहीं BJP विधायक के इस बयान के बाद Rakesh Tikait भड़क गए हैं। Rakesh Tikait ने BJP विधायक के बयान पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा है कि सत्ता के विधायक द्वारा ऐसी भाषा का इस्तेमाल सुनियोजित लगता है। गाजीपुर बॉर्डर पर भी इन्हीं के द्वारा साजिश रची गई थी। केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार उनके बयानों की गहनता से जांच करे। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।